ये शिव तत्व का साक्षात्कार केवल और केवल सुप्रीम डिवोशन से संभव है। कोई व्यक्ति कहे कि हम बहुत ज्ञानी हैं, हमने बहुत ग्रंथों को कंठस्थ कर लिया है, आपको प्रणाम, आपके ज्ञान को प्रणाम, लेकिन ज्ञान प्राप्ति की इससे भगवान महादेव का साक्षात्कार होगा गारंटी नहीं है। कोई कहेगा हम बहुत बड़े वैरागी हैं, हमने सब छोड़ दिया, गुड फॉर you, लेकिन आपने सब छोड़ दिया, वैराग्य प्राप्त कर लिया, उससे आपको शिव तत्व की अनुभूति होगी, उसकी कोई गारंटी नहीं। कोई कहेगा हम कर्मयोगी हैं, हम इतना काम करते हैं, इतनी सेवा करते हैं, गरीबों को ये करते हैं, उसको ये करते हैं, अच्छी बात है, समाज को आवश्यकता है, आप जो कर्मयोग करते हैं उससे समाज को लाभ होगा, लेकिन आपको शिव तत्व की अनुभूति होगी इसकी गारंटी नहीं है। जिसको शिव तत्व का साक्षात्कार करना हो उसके लिए भक्ति, और वो भी परया भक्त्या, परम भक्ति, सुप्रीम डिवोशन, वो एकमात्र मार्ग है। ये कैसे करनी है सब बताएंगे। तुरंत प्रश्न पूछा मुनिगण ने कि वो आप जो कहते हैं परया भक्त्या, वो कैसे हो सकता है? प्रश्न पूछा, अथ किम परमं साध्यम किं वा तत्साधनं परम साधकः कीदृशस्तत्र तदिदं ब्रूहि तत्त्वतः। तीन प्रश्न पूछे, इस जीवन में परम साध्य क्या है? What is the most supreme achievable साध्य। दूसरा, उसके लिए साधन क्या है, क्या करना चाहिए उसको प्राप्त करने के लिए, और साधक कैसा होना चाहिए। ये तीन ही बातें होती हैं प्रिय स्वजनों, साध्य, साधन और साधक। साधक का अर्थ है सीकर, साध्य गोल और साधन प्रोसेस। उस गोल को कैसे प्राप्त करें? ब्रह्मा जी उत्तर देते हैं, पहले तो ये तीनों प्रश्नों का उत्तर एक ही श्लोक में दे दिया, सूत्रात्मक रूप से। साध्यम शिवपद प्राप्ति साधनं तस्य सेवनम साधकस्तत्प्रसादाद्यो नित्यादि फल निस्पृहः। 83,99,999 शरीर छोड़ने के बाद जिसको ये परम दुर्लभ मानव देह प्राप्त हुआ है, उसके जीवन में जो परम साध्य है वो एकमात्र है शिव पद। शिव पद को दो अर्थों में समझ सकते हैं प्रिय स्वजन। संस्कृत आती होगी तो आनंद आएगा। एक है शिव पद, पद का अर्थ है चरण, तो शिव जी के चरणारविंद की प्राप्ति, भगवान शंकर की शरण हमें प्राप्त हो, भगवान शंकर के चरण हमें प्राप्त हो, ये भक्ति मार्ग है। शिव पद भगवान के चरण, और दूसरे शिवस्य पदः, शिव का पद अर्थात शिव की पोजीशन प्राप्त हो, ये ज्ञान मार्ग है। This happens through realization. पद का अर्थ है पोजीशन, को कहते हैं पद प्रतिष्ठा। वो कौन है? ये हमारी क्लब के प्रेसिडेंट है, वो पद है उसका। ये हमारे ट्रेजरर है, उसका पद है, पोजीशन है। ये कंपनी के सीईओ, उसका पद है, वो एमडी पद है। और भगवान भोलेनाथ इतने दयालु हैं, इतने उदार हैं कि जब भी कोई व्यक्ति ये योग्यता प्राप्त करते आता है तो भगवान उसे अपना पद दे देते हैं। जैसे यहां का दृष्टांत दो, Manmohan ji, Lions Club of Kakurgachi के प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट कहते हैं ना, हाँ, तो उनका एक पद है। यहां कथा में बैठने का भी उनका एक स्थान निश्चित है, स्टिकर लगा होगा, यहां केवल मनमोहन बागरी बैठ सकते हैं और कोई नहीं बैठ सकता। लेकिन समझो कोई ऐसे मेहमान आ गए, कोई प्रतिष्ठित व्यक्ति कलकत्ता का आ गया, जो श्रीमंत भी हो, समाज की सेवा के लिए जो संपत्ति का दान करता हो, भक्त हृदय के हो, ऐसे कोई व्यक्ति आ गए और देखा कि पूरा भरा हुआ पड़ा है, कोई भी स्थान नहीं, और उनको कहीं छोर में, किनारे में, पीछे तो भेज नहीं सकते।
प्रेसिडेंट है, उनके लिए बनी हुई जगह है, लेकिन मनमोहन जी क्या करेंगे? खड़े होकर के, अरे आइए आइए बाबूजी आइए, आप बैठिए। वो कहेंगे नहीं मैं पीछे, नहीं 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 आप यहां बैठिए। मनमोहन जी ने अपना पद दूसरे को दे दिया। अब कोई भी ऐरा गहरा नत्थु खैरा आएगा तो नहीं छोड़ेंगे वो, तुरंत सिक्योरिटी वाले को बोलेंगे पीछे कर दो इसको, ये क्यों आया। लेकिन ऐसी कोई व्यक्ति, ऐसी कोई शख्सियत आ जाए तो खड़े होकर के अपना पद देंगे कि नहीं देंगे? मनमोहन जी दोगे कि नहीं दोगे? अवश्य देंगे, क्यों नहीं देंगे? अब भगवान महादेव की छोटी मोटी कृपा हो, ऐसे हमारे मनमोहन जी, भगवान महादेव की कृपा है इसीलिए तो ये सब कर सकते हैं, हाँ, नहीं तो कौन कर सके इतना बड़ा आयोजन, इतना सुंदर आयोजन। तो भगवान महादेव की कृपा हो, ऐसे मनमोहन जी जब आवश्यकता पड़ने पर अपना पद छोड़कर किसी दूसरे को दे सकते हैं, तो ये जगत का नाथ महादेव नहीं देगा अपना पद किसी को कृपा करके? ज्ञान मार्ग पर चलने वाला जो साधक है उसका लक्ष्य है शिव पद प्राप्ति। आप तय कर लेना आपको कौन सा मार्ग है। शिव, कई लोग कहें नहीं नहीं नहीं, शिव जी की गद्दी पर कहां बैठे, हम तो नीचे शिव जी के चरणों में स्थान मिल जाए यही हमारे लिए आनंद की अनुभूति है। ये भक्ति मार्ग है। और शिव पद ये जीवन का साध्य है। साधनम तस्य सेवनम, उनकी सेवा ही साधन है। और साधकस्तत्प्रसादाद्यो नित्यादि फल निस्पृह, नित्य नैमित्तिक कर्म करे लेकिन उन कर्मों के फल से जो निस्पृह हो। आज प्रवचन में मैं दूसरी बार इस बात को स्पर्श कर रहा हूं शिव पुराण के आधार पर। जो निष्काम कर्म जानता चाहता हो वह साधक है। ये परम पद की प्राप्ति कौन कर सकता है प्रिय स्वजन? छोटे मोटे कर्म किए तुरंत क्या मिला क्या मिला क्या मिला, दिन भर वो सोचता रहेगा क्या मिला। वो शिव पद की प्राप्ति नहीं कर सकता। शिव पद की प्राप्ति तो वो कर सकता है, मैंने क्या दिया लोगों को, मुझे क्या मिला वो बात फिजूल है। दूसरे ने मेरे लिए क्या किया ये सोचने वाले एवरेज आउट हो जाते हैं। मैं दूसरे के लिए क्या कर सकता हूं ये सोचने वाले जीवन में आगे बढ़ते हैं।
How can I contribute to others? और वो कंट्रीब्यूट करने के लिए परमात्मा ने मुझे कौन सी शक्ति दी है? याद रखना, we all are blessed. ये संसार में एक भी व्यक्ति अभागा है ही नहीं, सभी लोग भाग्यवान हैं। क्यों? क्योंकि ये मनुष्य देह लेकर के हम इस संसार में आए, ये पहला भाग्य। दूसरा, ये मनुष्य देह चलता कैसे है? स्वयं परमात्मा हमारे भीतर बैठा हुआ है, ये इसका दूसरा भाग्य। कितना बड़ा भाग्य है। ये जगत की नियंता शक्ति मेरे भीतर है। भगवत Gita के 15वें अध्याय में भगवान श्री Krishna ने स्वयं कहा, सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टः, मैं सभी के हृदय में बैठा हुआ हूं। मंदिर को, भगवान के मंदिर में जाकर के भगवान की स्थापना करना, पूजा करना अच्छी बात है, लेकिन भगवान का सबसे पवित्र मंदिर जो भगवान ने स्वयं बनाया है, वो स्वयं आके रहा है, वो मेरा और आपका हृदय है प्रिय स्वजन।